नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है कंपटीशन Community में। मैं हूं आनंद कुमार और आज के इस लेक्चर में हम 20 अप्रैल से लेकर 27 अप्रैल तक खेल महोत्सव, नियुक्तियां, सम्मेलन यानी कि मिसलेनियस के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं Current Affairs से रिलेटेड, उन सभी को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। कब से कब तक ध्यान रखिएगा, 20 अप्रैल से लेकर 27 अप्रैल तक का, यानी कि पिछले हफ्ते के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उन सबका यहाँ एनालिसिस करेंगे। हर एक टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके आगामी एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं। इसके अलावा हर एक टॉपिक से रिलेटेड कुछ अदर फैक्ट्स भी जो उसके आसपास होंगे उसे भी हम डिस्कस करेंगे ताकि आपका प्रिपरेशन जो है वो बहुत सटीक तरीके से होता रहे। तो ये जो हमारा सेशन है या फिर ये जो हमारा सीरीज है आपके हर एक एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो शुरू से लेकर अंत तक जरूर बने रहिएगा। लेकिन उससे पहले अगर आप कंपटीशन Community से जुड़ना चाहते हैं, एक बेहतरीन टीम के साथ, बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ आप अपने प्रिपरेशन को आगे बढ़ाना चाहते हैं, सही रास्ते पर लेकर जाना चाहते हैं, तो कंपटीशन Community की मोबाइल एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करें। इस क्यूआर कोड को डायरेक्ट सर्च करके आप डाउनलोड कर सकते हो या फिर गूगल प्ले स्टोर पर विजिट करके भी कंपटीशन Community का मोबाइल एप्लीकेशन आप जरूर डाउनलोड करें। इसके अलावा इस महीने की मैगजीन यानी कि मई महीने का एडिशन का जो मैगजीन है वो मार्केट में अवेलेबल हो चुका है। आप अपने नज़दीकी बुक स्टोर्स पर जाएं, वहां पर यह मैगजीन अवेलेबल है। और मैंने आपको हर एक लेक्चर में बताया है कि इस लेक्चर में हम जितने भी टॉपिक्स को एनालिसिस करते हैं उस टॉपिक का एक विस्तृत जो उल्लेख है वो इस मैगजीन में किया जाता है। तो आपको कंटेंट अगर हार्ड कॉपी में चाहिए तो वो इस मैगजीन में ही मिलेगा हर एक लेक्चर का। तो आप इस मैगजीन को प्राप्त करके अपनी तैयारी को और बेहतरीन तरीके से आगे बढ़ा सकते हैं। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं। सबसे पहला जो हमारा टॉपिक है एलोन मस्क। नाम तो हम सभी को पता ही होगा कौन है एलोन मस्क। ये दुनिया की सबसे बड़ी इलेक्ट्रिकल व्हीकल कंपनी टेस्ला के सीईओ हैं और अभी हाल ही में इन्होंने ट्विटर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को खरीद लिया है। कितने बिलियन डॉलर में? तो 44 बिलियन डॉलर में। आपको याद ये रखना है, क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि हाल ही में ट्विटर को किसने खरीदा है, तो एलोन मस्क ने खरीदा है। कितने बिलियन डॉलर में खरीदा है ये अमाउंट आपको पता होना चाहिए। और लोगों ने मस्ती के लिए ट्विटर का एक लोगो भी तैयार कर दिया। ये जो टी देख रहे हो ये टेस्ला का एक्चुअल में लोगो है और ट्विटर से जोड़कर यहां पर एक लोगो भी तैयार कर दिया गया है। ठीक है, तो अब एलोन मस्क ने इस ट्विटर को क्यों खरीदा है? तो यह एक निजी संगठन बनाने की इनकी योजना है, एक बहुत मजबूत संगठन बनाने की इनकी योजना है, ताकि इस मंच पर एकदम फ्रीडम रूप से अपनी बात रखने का जो है वो हर किसी को अवसर मिले, ये इनका उद्देश्य है, ये इनका स्टेटमेंट है और इस स्टेटमेंट के साथ इन्होंने ट्विटर को खरीदा है। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको याद रखने की जरूरत है, जैसे ट्विटर को शुरू कब किया गया था, तो ट्विटर को शुरू किया गया था वर्ष 2006 में। ये पहला पॉइंट याद रखिएगा, हो सकता है यहां पर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए। ट्विटर है क्या, तो ट्विटर जो है एक माइक्रो ब्लॉगिंग, और इसके अलावा आप इसे कह सकते हो micro blogging and social network. Social network का मतलब ये हुआ और माइक्रो ब्लॉगिंग का मतलब ये हुआ कि यह एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर लोग अपनी बातों को रख सकते हैं, पूरी तरह से स्वतंत्र होकर रख सकते हैं, अपने सुझाव को रख सकते हैं, लोगों के साथ में साझा कर सकते हैं। जैसे ट्विटर वर्क करता है हम सभी बहुत अच्छे से उसे जानते हैं। अब ट्विटर से रिलेटेड एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को आपको याद रखना है, जैसे ट्विटर के फाउंडर किसे कहा जाता है, तो ट्विटर के फाउंडर किसे कहा जाता है, जैक, क्या नाम है इनका, आ, जैक डोरसे। ये जो है ट्विटर के फाउंडर कहे जाते हैं। ये ट्विटर के सीईओ भी कुछ दिन तक रहे, आ, कुछ दिनों तक, और ये ट्विटर के सीईओ के पद पर कार्यरत थे, लेकिन कुछ दिन पहले ही ट्विटर के सीईओ के रूप में किन्होंने कार्यभार संभाला, तो भारतीय अमेरिकी नागरिक पराग, भारतीय अमेरिकी नागरिक पराग अग्रवाल जो है अभी वर्तमान समय में ट्विटर के सीईओ हैं, जिन्होंने कुछ समय पहले ही जो है वो ट्विटर के सीईओ के रूप में अपना पदभार संभाला है। तो इस तरह से इतने पॉइंट्स को आपको ट्विटर से रिलेटेड यहां पर याद रखना होगा। अगला एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है, वो है इमैनुएल मैक्रोन से संबंधित। ये कौन है, तो ये फ्रांस के राष्ट्रपति हैं और हाल ही में फ्रांस में फिर से चुना हुआ और ये फिर से एक बार फ्रांस के राष्ट्रपति के रूप में चुने गए हैं। डायरेक्ट परीक्षा में प्रश्न पूछा जा सकता है कि हाल ही में संपन्न चुनाव में फ्रांस का राष्ट्रपति किसे नियुक्त किया गया है, तो आंसर होगा इमैनुएल मैक्रों। याद रखिएगा 24 अप्रैल 2022 को राष्ट्रपति के रूप में फिर से इन्होंने अपना कार्यभार संभाला और इससे पहले ये 2017 से जो है फ्रांस के राष्ट्रपति हैं और मैक्रो पिछले 20 वर्षों में फिर से निर्वाचित होने वाले पहले फ्रांसीसी राष्ट्रपति बन गए हैं। अब जब हम यहाँ पर फ्रांस की बात कर रहे हैं तो फ्रांस से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको याद होना चाहिए। फ्रांस का लोकेशन आपको याद होना चाहिए। फ्रांस की अगर हम बात करते हैं तो फ्रांस जो है वो वेस्टर्न यूरोप का एक कंट्री है। अगर हम फ्रांस के ऊपर नीचे नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट की बात करें तो नॉर्थ साइड में यहां पर अटलांटिक ओशियन मिलता है। इसके अलावा नॉर्थ ईस्ट में नीदरलैंड, बेल्जियम, जर्मनी या फिर लक्समबर्ग जैसे कंट्रीज मिलते हैं। ईस्ट में चले जाओ तो स्विट्जरलैंड जैसे कंट्री मिलता है, इटली भी यहां आता है और नीचे यहां पर आपका स्पेन साउथ में दिखता है और यहीं पर साउथ में ही मेडिटेरियन सी भी दिखता है। और ये दोनों इंपॉर्टेंट है, अटलांटिक ओशियन और मेडिटेरियन सी फ्रांस के लोकेशन के लिए। तो इस बात को भी आप यहां पर ध्यान में रखेंगे। अगर हम फ्रांस के पॉपुलेशन की बात करें तो ये लगभग 6 करोड़ 70 लाख के आसपास जो है फ्रांस की जनसंख्या है। और फ्रांस की राजधानी कहाँ है? तो फ्रांस की राजधानी पेरिस है। इतनी बातों को आपको यहां पर याद रखने की आवश्यकता है। अगला अगला भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है Wisden cricket of the year. तो Wisden cricket of the year से पांच क्रिकेटर को सम्मानित किया गया है। यानी कि विजडन क्या है? एक पत्रिका है और इस पत्रिका को प्रति वर्ष जो है वो जारी किया जाता है। इस वर्ष भी जारी किया गया और इस साल इस पत्रिका में Wisden cricketer of the year में पांच क्रिकेटर को शामिल किया गया है, जिसमें से दो क्रिकेटर भारतीय हैं। आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। पहला नाम है किसका? भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा और दूसरा नाम है जसप्रीत बुमराह। इन्हें विजडन के 2022 अंक में वर्ष के क्रिकेटर चुने गए पांच खिलाड़ियों में रखा गया है। इसके अलावा तीन और कौन-कौन खिलाड़ी हैं? तो न्यूजीलैंड के डेवोन कॉनवे, इंग्लैंड के तेज गेंदबाज हैं ओली रॉबिन्स और दक्षिण अफ्रीका की महिला क्रिकेटर हैं डेन वॉन निकर्क। अगर पूछा जाए कि एकमात्र किस महिला क्रिकेटर का नाम है तो यह भी याद रखिएगा डेन वॉन निकर्क जो है आ, साउथ अफ्रीका की एक प्लेयर है, इनका नाम इसमें शामिल किया गया है। इसके अलावा कुछ और कैटेगरी होता है जैसे अग्रणी क्रिकेटर यानी कि leading cricketer in the world, ये किसे चुना गया है? तो जो रूट, कौन है? इंग्लैंड के क्रिकेटर हैं। इसके अलावा दक्षिण अफ्रीका की बेटर लिजेल ली को दुनिया की शीर्ष महिला क्रिकेटर यानी कि लीडिंग वुमेन क्रिकेटर चुना गया है। ये मेल कैटेगरी में जो रूट और फीमेल कैटेगरी में आ, बेटर लिजेल ली का नाम है। और पाकिस्तान का विकेट कीपर बल्लेबाज मोहम्मद रिजवान को जो है वो वर्ष 2020 आ, वर्ष का, इस वर्ष का यानी कि 2022 का जो है T twenty cricketer of the year चुना गया है। तो दो भारतीय खिलाड़ियों का नाम क्या कौन कौन सा है आपका? एक रोहित शर्मा और एक जसप्रीत बुमराह, ये खासकर याद रखिएगा। अब यहां पर विजडन से रिलेटेड भी हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं, क्योंकि हो सकता है यहां से भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाए। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, जैसे विजडन की स्थापना नाइनटीन, सॉरी, 1864 में हुआ। अंग्रेजी क्रिकेटर जॉन विजडन जो कि 1826 से ये 1804 तक जीवित रहे थे और इनके द्वारा फ्रेड लिलीवाइट में द गाइड टू क्रिकेटर्स के प्रतियोगिता के रूप में की गई थी और तब से 1960, 1864 से जो है प्रत्येक वर्ष एक पत्रिका के रूप में विजडन का जो है प्रकाशन किया जाता है। जैसे यहां पर देख सकते हो विजडन क्रिकेटर्स जो है वो क्रिकेट के बाइबल के रूप में भी इसे कहा जाता है और क्रिकेट की एक संदर्भ पुस्तिका है जिसे यूनाइटेड किंगडम में प्रतिवर्ष जो है वो प्रकाशित किया जाता है। तो आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि प्रत्येक वर्ष कौन से देश द्वारा प्रकाशित किया जाता है, कौन से देश में प्रकाशित किया जाता है, तो आंसर होगा United Kingdom. Clear. अगला, लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार, ये पहली बार प्रदान किया गया, यानी कि यह इस पुरस्कार की शुरुआत जो है इसी वर्ष से किया गया है। किनकी याद में? तो स्वर कोकिला, भारत की कोकिला आदरणीय लता मंगेशकर जी की स्मृति में, उनकी याद में एक पुरस्कार की शुरुआत की गई है। और इस पुरस्कार का जो पहला संस्करण है वो किसे प्राप्त हुआ है, यानी कि 2022 का, तो ये प्राप्त हुआ है हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को। लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार महान गायिका लता मंगेशकर की स्मृति और सम्मान में स्थापित किया गया है, जिनका अगर हम लता मंगेशकर जी की बात करें तो इसी वर्ष फरवरी 2022 में इनका निधन हो गया था। कितने वर्ष की आयु में अगर आपसे पूछा जाता है तो ये बयानवे यानी कि 92 वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया था। और यह जो अवार्ड है प्रत्येक वर्ष सिर्फ एक व्यक्ति को जिसकी भूमिका राष्ट्र निर्माण में सर्वोपरि माना जाएगा या फिर बहुत ही बेहतरीन योगदान माना जाएगा, उन्हीं को यह पुरस्कार जो है प्रत्येक वर्ष सम्मानित किया जाएगा। लता मंगेशकर जी से रिलेटेड कुछ यहां पर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और याद रखिएगा, जैसे 2001 में लता मंगेशकर को कौन सा पुरस्कार मिला आपसे अगर पूछा जाता है तो भारत रत्न से सम्मानित किया गया, कौन से साल में? 2001 में। इसके अलावा वर्ष 2007 में इन्हें फ्रांस के सर्वोच्च सम्मान से भी सम्मानित किया गया। लता मंगेशकर जी के बहुत सारे नाम थे, जैसे आप जैसे मैंने शुरू में बताया कि भारत की कोकिला, स्वर कोकिला के नाम से भी जाना जाता है। लगभग 1000 हिंदी फिल्म और लगभग 35 से ज्यादा क्षेत्रीय भाषाओं की फिल्म में लगभग 5000 से अधिक गानों में ये अपनी आवाज जो है वो दे चुकी हैं। तो लता मंगेशकर जी से संबंधित इतने पॉइंट्स को आपको यहां पर याद रखना होगा। अगला एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक है राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस 2022। अगर देखें कि राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस यानी कि सिविल सर्वेंट डे कब मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष, तो ये याद रखिएगा डेट है आपका 21 अप्रैल 2022 को जो है इस वर्ष मनाया गया और प्रत्येक वर्ष 21 अप्रैल को मनाया जाता है। अब आपसे सवाल ये पूछ सकता है कि 21 अप्रैल को ही क्यों मनाया जाता है, तो 21 अप्रैल को स्वतंत्र भारत के पहले गृह मंत्री कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। इन्होंने 1947 में दिल्ली के मेटकॉफ हाउस में प्रशासनिक सेवा अधिकारियों को संबोधित कर रहे थे, यानी कि वो ऐसे अधिकारी थे जो कि आप उन्हें कह सकते हो कि ट्रेनिंग पीरियड में थे, लगभग वो ज्वाइनिंग करने ही वाले से थे, यानी कि प्रोहिबिशनर्स को संबोधित कर रहे थे। और इस वर्ष इस अवसर पर प्राथमिकता कार्यक्रमों में नवाचार श्रेणियों के कार्यान्वयन के लिए, जिला कार्यान्वयन के लिए विशेष रूप से इन्हें सम्मानित भी किया जाता है प्रत्येक वर्ष। अब कब 21 अप्रैल को मनाया जाता है?
क्यों मनाया जाता है ये बात भी आप लोगों को सारी चीजें समझ आ गई। अब यहां पर एक बात ध्यान रखिएगा कि इसका पहला आयोजन कब किया गया, किसका? राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस का। तो पहला समारोह का आयोजन जो है 21 अप्रैल 2006 को विज्ञान भवन नई दिल्ली में किया गया। अब 21 अप्रैल 1947 को स्वतंत्र भारत के पहले गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल का इन अधिकारियों को स्पीच होता है। अब उसी में इन्होंने सिविल सेवकों को जो है वो भारत का स्टील फ्रेम कहा था। बहुत मशहूर आ, आ, जो कोट है और सरदार वल्लभ भाई पटेल की तरफ से दिया गया टैग है और जो है कई बार परीक्षा में पूछा गया है कि प्रशासनिक अधिकारियों को 21 अप्रैल दो हज़ार, उन्नीस सौ सैंतालीस को किस नाम से पुकारा गया था या फिर कौन सा टैग दिया गया था, तो भारत का स्टील फ्रेम। ये शब्द आप लोग याद रखिएगा, परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण होता है। अगला, भारत सरकार का नया प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार यानी कि प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर अपॉइंट किया गया है। किसे अपॉइंट किया गया है? तो भौतिक विज्ञान के बहुत बड़े ज्ञाता अजय कुमार सूद को कैबिनेट की तरफ से जो है अपॉइंट किया गया है प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार के रूप में। अब या तो ये तीन वर्ष तक इनका कार्यकाल होगा या तो सरकार की जब तक मर्जी है तीन वर्ष के अंदर तक, तब तक ये अपने पद पर रह सकते हैं जब तक कि सरकार कोई आदेश जारी ना कर दे। ठीक, यह प्रख्यात जीव विज्ञानी के विजय राघवन का स्थान लेंगे। और के विजय राघवन का जब नाम आता है तो ये 2018 से इस पद पर थे और कोविड 19 के दौरान में सरकार की बहुत बड़ी भूमिका में, में थे और टास्क फोर्स में बहुत इन्होंने मदद भी किया और काफ़ी हद तक कोविड 19 से लड़ने में, जो चुनौतियों का सामना करने में इनका महत्वपूर्ण योगदान है। तो अगर हम बात करें कि सरकार का नया प्रधान वैज्ञानिक जो है जिसका नाम क्या है, अजय कुमार सूद, तो इनका रोल क्या होगा? तो रोल होगा कि सरकार को साइंस के मामले में यानी कि विज्ञान के मामले में, प्रौद्योगिकी के मामले में सरकार को जो है वो सलाह देंगे। ठीक बात। चलिए अगर हम इनकी बात करें तो ये 70 वर्षीय अजय कुमार सूद जो हैं वर्तमान समय में आईआईएससी बैंगलोर में प्रोफेसर के पद पर कार्यरत हैं और ये प्रधानमंत्री के विज्ञान प्रौद्योगिकी नवाचार सलाहकार परिषद के सदस्य के रूप में भी वर्तमान समय में कार्यरत थे। ठीक बात। चलिए आगे बढ़े। अगला है विश्व मलेरिया दिवस। इंपॉर्टेंट हो जाता है, यहां से भी आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। तो प्रतिवर्ष विश्व में मलेरिया के खिलाफ लड़ने के लिए, मलेरिया के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए प्रत्येक वर्ष 25 अप्रैल को जो है विश्व मलेरिया दिवस के रूप में मनाया जाता है। और इस वर्ष का थीम क्या है याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। तो harness innovations of reduce the malaria disease burden and save lives, यानी कि मलेरिया रोगों के बोझ को कम करने और जीवन बचाने के लिए नवाचार यानी कि इनोवेशन का, नए नए आइडियाज का उपयोग करें। ठीक बात। मलेरिया से रिलेटेड कुछ यहां पर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स याद रखिएगा। मलेरिया कैसे होता है? तो मादा एनफिलेज मच्छर के काटने से क्या प्लास्मोडियम परजीवी के कारण होता है। अगर हम प्लास्मोडियम पैरासाइट्स की अगर बात करें तो 1902 में ब्रिटिश फिजिशियन रोनाल्ड रॉस को इस पैरासाइट्स के खोज के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो इस बात को भी आप यहां पर ध्यान में रखेंगे। अब यहां पर कुछ अदर फैक्ट्स भी आपको याद रखना होगा, जैसे पहला मलेरिया दिवस कब मनाया गया, यानी कि शुरुआत कब किया गया इसका, तो शुरुआत आपका किया गया 25 अप्रैल 2008 से, यानी कि पहली बार जो है वो मलेरिया दिवस के रूप में मनाया गया। 2001 में ही इसकी शुरुआत हो गई थी, सिर्फ अफ्रीकन कंट्रीज में इसे 2001 में शुरू किया गया था। और याद कीजिए हाल ही में हमने पढ़ा था कि विश्व में मलेरिया का पहला वैक्सीन जो निर्मित किया गया उस पर डब्ल्यू एच ओ की तरफ से अनुमति दे दी गई थी। तो उस वैक्सीन का नाम आपको याद रखना है, उस वैक्सीन का नाम याद कीजिए आर टी एस कॉमा एस और इसके अलावा ए एस जीरो वन। ये दुनिया के पहले मलेरिया टीका का नाम है और इसे जो है और क्या कहा जाता है, मॉस्क्यूरिक्स भी जो है इसे कहा जाता है। तो मॉस्क्यूरिक्स के नाम से भी इस वैक्सीन को जाना जाता है। इसके बारे में भी आपको यहां पर याद रखना होगा। तो मलेरिया से रिलेटेड आप इतने फैक्ट्स याद रखिएगा, ठीक। तो आज के इस मिसलेनियस सेशन में फिलहाल इतना ही। सारे जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे, जितने भी टॉपिक्स थे, सारे बहुत इंपॉर्टेंट थे। तो आप एक एक वीडियोस का नोट्स भी अगर चाहें तो बनाते चले, एक एक लेक्चर का, एक एक टॉपिक का। हाँ, लेकिन आपको बाद में प्रिपरेशन करने के लिए, नोट्स बनाने के लिए मैगजीन भी अवेलेबल कराया जा रहा है जो कि मंथली होता है। तो हर महीने की मैगजीन जो है आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाती है। तो अभी मई महीने का एडिशन का आ चुका है, आप वहां से जाएं और उसे प्राप्त कर सकते हैं। किसी भी तरह का कोई भी सजेशन किसी भी वीडियो लेक्चर्स पे अगर आप देना चाहें तो नीचे कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर दें। तो इस लेक्चर में फिलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much.